Assalam o alaikum, welcome to my channel Live Lively. आज की रेसिपी है restaurant style chicken karhae. Restaurant style chicken karhae बनाने के लिए हमें चाहिए चिकन एक किलो, टमाटर आधा किलो, अदरक लहसुन का पेस्ट एक खाने का चमचा, लाल मिर्च पाउडर डेढ़ खाने का चमचा, हल्दी पाउडर एक चाय का चमचा, धनिया पाउडर दो खाने के चमचे, ज़ीरा दो खाने के चमचे, काली मिर्च एक चाय का चमचा, तेज़पत्ता दो अदद, गरम मसाला पाउडर एक चाय का चमचा, नमक हस्ब ज़ायका। अब ये सारे मसाले आप एक साथ मिक्स करके रख लें और आपका होममेड कढ़ाई मसाला रेडी हो गया है। इसके अलावा मैंने लिए हैं हरी मिर्चें, हरा धनिया, पुदीना और लेमन जूस लिया है एक खाने का चमचा। डेढ़ कप जितना मैंने ऑयल लिया है। अब इसमें मैं सबसे पहले चिकन को फ्राई कर लूँगी। चिकन को मैं इतना रोस्ट करूँगी कि जो चिकन का पानी है वो ख़त्म हो जाए। फिर हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे रोस्ट कर लेंगे। जब अदरक लहसुन अच्छे से रोस्ट हो जाए, उसका कलर गोल्डन की तरफ जाने लगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर ऐड करने के बाद मैं बस इसे कवर करके छोड़ दूँगी मीडियम फ्लेम पे दस मिनट के लिए, ताकि जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो जाएं। पाँच से दस मिनट लगेंगे और टमाटर आपके सॉफ्ट हो जाएंगे। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं इसमें बाकी के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, जो मसाले थे मैंने एक साथ मिक्स करके रखे थे, ये ऐड कर दूँगी और अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। आपने बहुत अच्छे से रोस्ट कर लेना है, कोई एक्स्ट्रा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जो टमाटर का पानी था उसमें ही चिकन गल जाएगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी लेमन जूस वन टेबल स्पून जितना। मसाला अच्छे से रोस्ट हो गया है, चिकन भी गल गई है। अब मैं इसमें हरा मसाला, हरी मिर्चें, हरा धनिया और पुदीना ऐड करके मज़ीद पाँच मिनट दम पर पकाऊंगी और इसे सर्व करूँगी। मज़ेदार सी restaurant style chicken karahi ready है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।